हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे दिवाले स्पेसल कोकोनट पेडा जो बहुत ही जल्दी बनके तियार होगा और खाने में बहुत ही तेस्टी बनके तियार होता है तो चलिए फ्रेंड्स बीडियो शुरू करते हैं इसके लिए हम लेंगे 1.5 लीटर दूद दूद को हमने रख दिया है जब तक दूद गर्म हो रहा है तब तक हम आगे एक्पियारी कर लेंगे ये मैं ने लिआ है कच्चा नारियल को और इसका हम ऊपर से छिलका अठा देंगे मैंी ये नाईव की सायथा से इन आ रही हूंआप चाबो तो पीलर की सायथा से बैटा सकते हो यह देखे यह हमने पूरा कोकोनट साफ कर लिया है अब हम लेंगे एक मिक्सिंग ग्राइंडर और इसमें हम इसके पीस कट करके डाल देंगे आप चाहों तो इसको ग्रेट भी कर सकते हो हम मैं इसको पीस कर लाती हूं अभी यह पिसा नहीं है तो इसमें मैं थोड़ा दूट डाल दूगी और इसको थोड़ा दूट डाल के ही पीसना है जिससे अच्छे से पिस जाएए यह देखिए यह हमारा पेस्ट बन के तियार हो दूद को देख लेते हैं दूद में बॉयल आ गया है तो आप हम इसको इसमें टाल देंगे अब हम इसको चलाते रहेंगे अब हम ही रखेंगे अब हमारा दूद पकरा है यह देखिए दीरे दीरे थिक होता जा रहा है अब हमको इसे और थिक करना है अब ऐसे भी दिवाली आ रही है आप दिवाली पर यह मिठाई बना सकते हो और बहुत इजी है इसका बनाना यह मैंने लिए है 300 ग्राम चीनी एक कटोरी चीनी है इसको हम इसमें डाल देंगे और हम चलाते रहेंगे जब हम चीनी डालेंगे थोड़े देर के लिए थोड़ा लिक्ड़ हो जाएगा यह लेकिन दीरे दीरे यह जैसे ही जासनी पकती जाएगी तो यह गाड़ा होता जाएगा और थोड़ा साफदानी से करें क्योंकि इसके चीते पड़ेंगे यह देखिए हमारा यह थिक हो रहा है अभी हमें इसको और थिक करना है यह देखिए अब हमें इसमें डाल देंगी फूड़ कलर यह ओफनल है चाहो तो आप इसके भी कर सकते हो बस मैं थोड़ा सा कलर लाने के लिए यह डाल रही हूँ यह मैंने यलो फूड़ कलर डाला है मिला लेंगे इसको हम अच्छे से थोड़ा से डालूँगे मैं इसमें रेड फूड़ कलर कि दोनों का मिक्स होके बहुत ही अच्छा कलर आता है आप चाहो तो कोई भी एक डाल सकते हो यह देखिए कितना अच्छा कलर आया है जो हलवाई पेड़े बनाते हैं विल्कुल ऐसा ही कलर आया है इसका अब हम इसकी फ्लेम आफ कर दिंगे और अभी हमें इसको चलाते रहना है नहीं तो यह नीचे लग जाएगा इसमें लाची पाउडर डाल दिंगे अब टीस्पून अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसको ठंडा होने दिंगे ठंडा होने के बाद हमें इसको इसके पेड़े बनाने तो आप चाओ तो मिठाई के पीस भी कट सकते हो, जाब हम इसको गरम ले किया तो कोई भी प्लेट में इसको स्प्लेट करके और फिर इसके कट सकते हो, यह रख हल्का कर रहना चाहिए तभी इसके पेड़े बनेंगे, अगर आपने ज्यादा thंडा कर लिया तो इसके इसी तरह से हम सारे पेड़े बना कर तयार कर लेंगे यह देखिए सारे पेड़े हमारे रेडी हो गए हैं हम में थोड़ा से डेकोरेट कर लेती हूँ यह में ड्राइफ फूट लगा रही हूं आप चाहू तो लगा सकते हो नहीं ते स्किप भी कर सकते हो यह देखिए हमारी यह मिठाई कितने देखने में संदल लग रही है खाने में भी बहुत ही टेस्ट ही है तो फ्रेंटस एक बार जरूर ट्राई करें और अपना फीडियो यह मेरे साथ सेट करें हमारा वीडियो आपको लगा हो लाइक करें अपना चैनल को विदारवी को सब् राइब करें